इसे ऐसा कहे जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 25 जून विश्वास की गोशना मैं गोशना करता हूँ कि मैं विशेश असदारन और आलोकिक हूँ मैं गोशना करता हूँ कि मैं जीवित हूँ मैं फलता फुलता हूँ मेरे रास्ते में आने वाली हर कटिनाई के बावजूर म मैं समिर्द हूँ, मुझे पता है कि हर जटका वापसी के लिए एक तैयारी है, मैं स्तिर नहीं होता या अपने सपनों को नहीं छोड़ता या जहां मैं हूँ वहां बस जाता हूँ, मुझे पता है कि इश्वर की कृपा का एक सपर्ष सब कुछ बदल देता है, मैं आशिरवा मुक्त जीवन और कुछ भी जो अंधेरी से जुड़ा है, क्योंकि मैं इश्वर के वच्चन के प्रकाश से पैदा हुआ हूँ, मेरा पूरा शरीर जीवन से भरा है, मेरे साथ बिमारी, रोग या दुरबलता का कोई निशान नहीं है, जो मुझे इस से संबंदित है, मैं इश्वर का प्रिया हूँ, मैं इश्वर और मानवजाती का क्रिपा पात रहूँ, मैं वहीं बोलता हूँ, जो मैं देखना चाता हूँ, न कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीच हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमेन पर लगाया गया हूँ, मै मैं अपने प्रभु के दर्बार में ताड के पेड की तरह फलता फुलता हूं। मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूं। मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूं। और बुड़ापे में भी मैं ताजा और फलता फुलता रहूंगा। मेरा पत्ता मुर जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूं वो येशु के नाम में समिर्द होता है चीजे हमेशा मेरे लिए येशु के नाम में काम कर रही हैं मैं मसीहा येशु में हर आद्मियतिक आशिरवात का प्राप्त करता हूं मैं एक आत्मा हूं मेरी आत्मा में एक अं और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है। येश्यू की नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरी जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है। मैं अपने शरीर के हर विवरन के लिए जीवन बोलता हूँ, मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ, परिपुर्ण बनो, मसीहा के मनोभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के वच्चन से सरेकित होने की आग्या देता हूँ, मैं अपने स्तायों और नसों से जीवन ब बनाय रखने के लिए बात करता हूं मैं अपनी किड़नी लीवर और अगनशायों को पुर्णता बोलता हूं मेरे खून की हर कोशी का में जीवन है मेरी हडिया जोड और काटेलेश सरेकित मजबूत और डिड़ है मेरे पूरे उपरी और नीचले अंग उत्कुष्ट रूप स और पुरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी तवचा एक नवजा शीशु और इश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कज गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहने की आग्या देता हूं और जहां वर्दी की पास छोड़ता हूं मेरे दात मसूडे जबड़ी की हडिया और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्न है मेरे सभी हार्मोन और निरोक्यामिकल ट्रांस्मीटर एक दुसरे के साथ पूर्ण सामज़ाई में है और अपने कारियों को साम मन्य रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खात पदार्तों को पचाने अफशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चयापची अपशित उत्पात नीमित रूप से उसरजित होते हैं में खाने तकनीक मीडिया शितलता गपशप आलस अधिक नींद सुस्ती और भाद्यकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यासनों शराब निकोटिन ड्रक्स की दिव्य धातुपान आत्यादिक बोग को कैद करता हूं और मसीहा की आग्या करिता में लेता हूं जैसे येशु वैसे ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी ब दिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र प्रयाक मात्र में और अच्छी गतिशिल्ता वाले शुक्रनाओं का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जनम तक ब्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरी शर शरीर में किसी भी प्रकार की खराबी और विक्रती को येश्यू के नाम पर मना करता हूं। आमें